अच्छूता नंद जी ने एक भारत के दवे कुछले लोगों का उपर उठाने का आंदो अच्छूता नंद का मतलब है अच्छूता आनंद के साथ मैं और ये जो भोईटे नाम है जिसको अच्छूत भोईटे बोलते हैं दरसल भौत सारे नाम है जो अच्छूत के नाम से महाराष्ट के अंदर चलते हैं जो अच्छूत भोईटे जी हैं ये जो बुद्धिष्ट जो भारत में बुद्धिश्ट विचाधारागे या प्रबुद्ध लोग हैं जिनको अपना नाम जन्गरणा में, मत जन्गरणा में या कहीं कोई रईजिटेशन में कोई दिक्टाद आती है या कहीं रेश्टर्ड कराना है या अपना जो उन्हें फिलोसफी है वो बदलवानी है कोई पहले उनका मत रहा है और अभी उनको जो बुद्धिष्ट मत है वो सरकारी आंकड़ों में लिखवाना है उसकी फॉर्मिल्मिल्टी के लिए उसकी रेजिस्टेस्न के लिए मैं उनके नंबर यहां दे रहा हूँ आपको वो नंबर यहां लिखित में मिलेंगे यह लगातार लोगों की सहायता करते रहते हैं और लगातार लोगों को प्रेजित करते रहते हैं कि वो अपने सरकारी आंकड़ों में अपने आपको बुद्ध का अनुयाई ये बुद्धिष्ट या बुद्धिष्ट फिलोस्पी का या बुद्ध की कल्चर मानने वाला या बुद्ध चरिया मानने वाला या बुद्ध की जो प्रैक्टिसे उसे करने वाला लिखवाए महाँ पर इससे उनको फायदा होगा और जन्गरणा में उनकी संख्या ज्याद मत एंटर करवाना है कि हम बुद्धिष्ट मत के लोग हैं हमारा मत बुद्धिष्ट या बॉत दिख होना चाहिए तो वो सारी प्रिक्रिया सरकारी प्रिक्रिया वो आपको अविलेबल करांगे आप उनको तो आपको फारा बनना और आपको कोई नुप्सान भी नहीं होगा। अगर आप ये सोचते हैं कि आरेक्षण में या रिजर्वेसन में कहीं कोई दिक्तत आती है तो वो नियम भी बदाएंगे कि आपको कहीं दिक्तत नहीं आएगी, वो नियम आपको देंगे भी इस पकार आपके बड़ी मदद करेंगे, जो धम की सेवा लागातार करते आ रहे हैं अब बात करते हैं उनके नाम की, क्योंकि जो नाम है अचुत्ते भोईटे बेसिकली इसका बड़ा गहरा मीनिग है, और जो अचुता नंद है उसका भी भोईट है और दोनों ही नाम एक हैं, मगर एक पाली में हैं और एक संसकाइद भासा में इतना अंतर थोड़ा सा हो गया है बेसिकली एक जो धंपद है, धंपद अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे और ध्यान पद को पड़ते पड़ते आप उसको चानेंगे, उसको देखेंगे, उसका अन्विशन करेंगे गन्विशन करेंगे तो आप यह पाएंगे कि धंपद नंबर 225 में एक गाथा है, गाथा उसको कहते हैं जो सूत होता है, जो दो लाइने तीन लाइने, चाल लाइने वहां लिखी होती है या वर्सिस होता है, या आयत होती है या सेंटेंस होता है, उसको पाएन संभुता ये यन्ती अचुत्तं ठानं यत गनत्वा ने सोच रे ये सारा आप जो धंपद नंबर 225 है वो पॉब्लिस है, उसमें देख सकते हैं उसमें जो एक शब्द है अचुत्तं ठानं ये जो अचुत्तं ठानं है इससे अचुत्ते भोटे बना हुआ है वेसी कली, अगर अचुत्ते मैंसे ए निकाल है, तो ये हो जाता है चूत्तं ठानं ठानं बोलते हैं इस ठान को और चूत्तं बोलते हैं आज के समय में, संस्कायच भासा में नाल दें तो यह हो जाता है चूतंग ठानन और ठानन बोलते हैं इस थान को और चूतंग बोलते हैं आज के समय में संस्काइद भासा में जो कहते हैं कि यह चूत हो गया यानि कि इस्खलित हो गया गिर गया और उस समय की भासा में इसको गिरा हुआ बोलते थे और अगर ए ल पतलब है जो नागिरा हुआ है जो बहुत जादा उपर उठा हुआ है इसको निपान का सालवेशन का या मोख का या अमर्तत का पद माना जाता है तरसल जो अच्छोत लोग हैं वो लोग हैं जिन्होंने निपान प्राप्त कर लिया या उस खांदान से संबंदित हैं या जो अरत होगे या जिन्होंने पगवान बुद्ध के समय की सबसे हाइस्ट डिगरी जो बिक्कों में होती थी अरत की या निपान प्राप्त की या मुख प्राप्त की या मत जो पद है वो प्राप्त की वो उन्होंने पद भी पा लिये उसका ही एक नाम है अचुत्तंग ठानंग यानि कि ऐसा इस्थान जो बहुत उंचा है गिरा हुआ नहीं है वो इस्थान तो यहाँ जितने भी नाम है क्योंकि जो ये अचुत्ते भोईटे हैं भो का मतलब होता है स्री मान एक मैंने भो स्री की एक वीडियो बनाई हुई है आप उस वीडियो को देख सकते हैं भो माने होता है जैसे कहते हैं ओ स्री मान आईए स्री मान जो आज के समय में बहुत ज़्यादा सम्मान जरक होता है और स्री माने होता है सर यानि मुख्य यानि हैड तो हम करते हैं ओ स्रीमान आईए यानि कि जो आप मुख्य हैं वो आईए और यहाँ जो यती का मतलब है भोईटे का मतलब है भो यती यती का मतलब होता है साधू या मंक या भिक्कू यानि ओ स्रीमान भिक्कू यानि कि बहुत जादा रेस्पेक्टिवल भिक्कू और अचु तंग भोईटे का मतलब है जो निप्रान को प्राप्त है बहुत ज़्यादा गड़मान है बहुत ज़्यादा बढ़िया है ओर स्रीमान जैसा है और जो भिक्कु है और जो मंक है जो सादू है तो ये इस तरह से आता है इसी को बाद में अचुत तानंद को अचुता बोला गया यानि जो अचुत है उसको अचुत बोला गया अचुत पाली में कहीं कोई शब्द नहीं है पाली में अचुत ऐसा कोई सब्द नाम का है ही नहीं क्योंकि पाली में अगर किसी को छूना हो तो उसको बोलते हैं फस बोलते हैं और अगर ना छूना हो तो उसको ऐ फस बोलते हैं तो पाली में जो अचूत है उसको संस्कायल भासा में अचूत बोला गया और अचूत को कहा गया अन्टचेबल Basically इतने ज़्यादा उपर वो लोग होते थे पड़ाई में लिखाई में आरत होते थे कि नीचे वाले जो साधन लोग है वो उनको छू ही नहीं पाते थे इसलिए इसलिए उनको अंटचिबल या इसलिए उनको अचूत को अचूत किया गया और छू सब्द बाद में आया है चूना सब्द बाद में आया है, पाली का सब्द नहीं है, इसका कुछ पंतावाद होता है, तो वो हाईएस्ट लेवल पर होते थे, इसलिए उनको अच्छूत बोला गया, भारत के जितने भी आज के समय के गरीब और जो दबे कुछले हुए लोग हैं, जिनके संसादन खतम ह जिनके पास कुछ नहीं है और जो भारत मूलके हैं, उनकी एजूकेशन और उनकी डिग्रियां बहुत उंची रही हैं, अच्छूत जो सब्द है वो बहुत गौरपशाली और बहुत बड़ा सब्द है, अच्छूत का मतलब है अरहत, और जो अच्छूत भोई पर है, इसक आनंद लेने वाला, तो अच्छूत अनंद एक बहुत अच्छा नाम है, बहुत कमाल का नाम है, आप ऐसे समझें जैसे चड़ता हुआ है, एक सूरज का नाम है, क्योंकि अच्छूत अनंद का मतलब है, कि आप इतने उंचे दर्जे पर हैं, कि आपको कोई टच नहीं कर सक पर पाली में से आता है, एक चूत का मतलब है, कि जो ने गरा हुआ हो, इसका मतलब जो तुठा हुआ हो, ऐसा नाम उसमें आता है, इसके बहुत सारे सब्द आते हैं, जैसे बाद में इसको जो चूत सब्द है, इसको गाली बनाया गया, और गाली बनाके इसको आज तक भी गाली के रोप में चैसे बोला जाता है लगाता और गाली बहुत ज़्यादा आपस में क्योंकि जितने भी लोग थे जो अगवान बुद्ध के समय में बहुत उची अवस्था में थे वो सारे सब लगबग गाली बन चुके हैं गाली की सकल में हैं आप उनको पाली में तो वो आपको ग्लॉरिफाई मिलेंगे बहुत चमकती मिलेंगे आप उनको संस्कायद भासा में डूंडेंगे तो आपको जाली मिलेंगे अगर वो हैं बहुत उंचे आप बाली भासा पढ़िए तो आपको समझ में आएगा कि वहां क्या मतलब इन सब्ध का होता है और क्य समय में संस्कायद भासा में बहुत बड़ी है यह अचना से बना हुआ है अचूद से बना हुआ है यह सब्धों जो बताते हैं इक दूसरे को पूरी जानकरी देते हैं इसलिए आपके आज के इस जो एपिसोड है धम सेवत का और धम सेवा का इसमें आप जो अचूद आपको अगर अपना नाम सेंसस में बुद्धिष्ट या प्रभुद्ध या कुछ भी आपको लिखवाना है तो पूरी मदद आपकी करेंगे धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सक सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें टीम 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेसा कॉपीराइट फिरी थी और हमेसा कॉपीराइट फिरी रहेंगी हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बात पहुंचा देते हैं उन बातों को हम सरल भहासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं। धम दान, धम को देना सभी देने में, यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, धान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे, आप धम की सेवा में साहक बने, धम आपको खुब लाब लाब देगा, धम आपको लाब देगा, आप धम को लाब देंगे, ये दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद सरेणं गच्छामू, संगम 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 सरेणं गच्छा उतिय्म्मि पे दंवां सर्ण। कच्चाम। गुद्धियों पी संडौ सर्ण। बुद्धियों पी संडौ सर्ण। गच्छामी ततियं पी बुद्धम सर्मं गच्छामी ततियं पी संदों सर्मं गच्छामी ततियं पी संदों सर्मं गच्छामी